हालो प्रेंट्स मैं श्वेटा आप सब का स्वागत करती हूं अपने चैनल श्वेटास क्लास्ट क्यूजिल्स पे तो दोस्तों होली आ रहे हैं होली पर बहुत सारी चीजे बनती है जैसे गुजिया चाथ पापनी तहीं भले बहुत कुछ बनता है ठंडाई तो हम है यूपी यूपी में खोली पर जो बनती है वह स्पेशल चीज वह है पालर तो आपने नाम चायद ही सुना होगा तो आज हम बनाते हैं पालर वह खटे मीठे पानी के साथ पकोड़ी उसमें आड़ करते हैं और तब वह बनती है बढ़िया सी रेसिपी तो चलिए आज बनाते हैं हम यूपी स्पेशल पालर पालर बनाने के लिए हमने ये 200 ग्राम इमली ले ली है और इसको दो कप पानी में भिगो दिया था अगर आपको जल्दी है तो आप गरम पानी में इसको एगंटा पहले भी भिगो सकते हैं हमने आधा किलो गुड़ लिया है और हमने पुदीना पत पेस्ट बना लेते हैं दोस्तों देखिए हमने जो अपना ये पुदीने धनी का अद्रक का और हरी मिर्ची का पेस्ट था उसको हमने पीस कर कर लिया है तयार और जो हमने अपनी इमली भिगो कर रखी हुई थी उसको हमने अच्छे से पीस कर छान लिया है तो ये पेस्ट ह हम लेंगे एक बावल और हमने जो गुड़ को भीगोया था उसको हम छान लेंगे ये हमने गुड़ को भीगोकर रखा था एक घंटे के लिए इसको हम छान लेते हैं गुड़ में थोड़ी गंदगी वगेरा ना हो इस वज़े से हम इसको छानते हैं ताकि उसकी जो अब हम बनाते हैं अपना पानी के लिए कर रहे हैं आप चाहे तो आप तो जितना पानी बना रहे हैं उसी साब से इसको एड़ कर सकते हैं दो चम्मच हम लेंगे इमली का पेस्ट और अब हम एक कप लेंगे गुड़ का पानी एक चम्मच लेंगे हम इसमें काला नमक आधा चम्मच लेंगे हम सपेद नमक आप अपनी टेस्ट के अकोडिंग ले सकते हैं और ये हमने जीरा और हींग को भून लिया है और उसको हलका दरदरा पीस लिया है इसको लेंगे हम दो चम्मच और अब हम इसे पानी एड़ करेंगे चार कप पानी ले लेते हैं एक लिटर के हिसाब से पानी ठंडा ले लिजेगा चिल्ड पानी का ही यूज करना है इसमें और दोस्तों जो हमारा समान बच गया है इमली का पल्फ हमारी चटनी और गुड का पानी ये सब हमारा गोल गप्पे के पानी बनाने के काम में आ जाएगा इसे हम आड़ करते हैं बूंदी ये हो गया है हमारा पानी तयार इसको रपते हैं एक साइट दोस्तों हमने दो कप उड़त डाल ली थी और इसको हमने रात भर भीगने के लिए रख दिया था और अगर आपको जल्दी हो तो आप सुभा एक गंटा पहले भी इसको भीग वो सकते हैं गरम पानी में यह अच्छे से भीग जाएगी और इसको मैंने दो लिया है अच्छे स दोस्तों देखें हमने अपनी दाल को पीस लिया है और पेस्ट बना लिया है अच्छा सा अब हम इसको फेटेंगे ताकि हमारे दाल के जो भले बनेंगे वह बहुत ही सॉफ्ट बने अंदर से उसके गांटे नहीं पढ़नी चाहिए दोस्तों हमने दाल को फेट लिया है और थोड़ी सप्रीव सब डाल कर देखते हैं देखें हमारी तैर रही है इसका मतलब हमारी जू दळ वह बहुत हलकी हो गई है और अब हम इसके बने बनाता आक है हम अपनी डाल ने डाल देरेएं थोड़ा सा मतलब हम भी शूरा चछा और ही हम्नार पानी में डाल दिया है तेल को कर लेते हैं गरम दोस्तों भले बना दे के लिए हमारा तेल गरम हो चुका है अब हम क्या करेंगे एक कटूरी लेंगे हम एक कटूरी लेते हैं हम देते हैं एक टूरी और उस कटूरी पर एक कपड़ा ऐसे लेंगे यह देख से कर लेंगे हम और इस पर लगाएंगे हम इस पर लगाते हैं हम इस पर लगाएंगे पानी गीला कर लेंगे इसको हम अपनी ये ले लेंगे हमने गीला कर लिया है अपने कपड़े को और इस पर हम अपने हातों को भी गीला कर लेते हैं और अपनी डाल को लेते हैं इस कपड़े पर ऐसे इसको फैलाएंगे और ऐसे उतार कर डाल देते हैं पानी का यूज हम कर रहे हैं इसलिए थोड़ा सा ऐसी यवाज आ रही है थोड़ा देखकर तलिएगा आप लोग पानी का यूज नहीं करेंगे तो हमारी जो है उदाल चिपत जाएगी कपड़े पर ऐसे हम अपने सारे भलों को तल लेते हैं आप इसे हाथों से भी बना कर इसको डाल सकते हैं अपने भलों को अगर आप थोड़ा चप्टा करना चाहें तो आप कटोरी पर बनाए और अगर आप ऐसे गोल गोल ही बनाना चाहते हैं तो आप इसे हाथों से भी बना सकते हैं कि अब रहे हैं देखिए हमारे जो डाल के भले है यह और भी फूलते जा रहे हैं इनका जो है आकार बढ़ा होता जारा है जान आठें है अ में कि अप्स बना सकते हैं रहे हैं है लेकिन मुझे पर सनली कई खकार के बहुत पसंद है क्योंकि उड़ेदी जाल के बहुत सौफ्ट बनते हैं भले हमारे थोड़ा हिला देते हैं एक साइब से हो गए है तो हमारे भले बनकर है तयार और अब हम इनको निकाल लेते हैं इदिकी गुल्डर डाउन हो गए हैं हम अपने सारे भलो को तल लिया है है इसे से साइड में लगा के इनका एक्सक्ट्रा तेर निकाल की तब इनको निकालते हैं हुए exporting है इसे धकर तो हैं है ऊच्फिल्ण है नहीं है दोस्तों इदिकिए हमारे इपना पानी नाया है में उसको ले लेते हैं और उसедम हम दिप कर देते हैं अपने पुरती डाल वाले भले ऐसे हैं है कि यह देखिए दोस्तों हमारा पालर बनकर रेडी है और बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको जब इसको आप बनाएंगे और इतना टेस्टी लगता है ना यह पीने में एक बर बनाएंगे तो हर बार जो आप इसी को बनाने का आपका मन करेगा और जब त्योहारो पर कुछ मीठा खा लेते हैं ज्यादा तो खट्टा काने का मन करता है और यह खट्टा मीठा सा यह पान यह पालर इतना टेस्टी लगेगा ना तो आप बनाएंगे इस हॉली पर और इंजॉय कीजिए अपनी फैमिल सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप सबसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए नमस्कार